Hello guys, welcome to my channel. आज हम लोग देखने वाले हैं एसी सिस्टम में किस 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 तरह से गैस चार्ज कर कर, कर किया जाता है। अभी जो हम अभी गैस जो देख रहे हैं, ये इसका यूज़ करके हम एसी लाइन के अंदर R22 की गैस की प्रेशर कितना है उसका हम पता कर सकते हैं। अभी हम पाइप को गैस के साथ कनेक्ट करके वाल्व ओपन करके आप आप देख पा रहे होंगे वो गैस में प्रेशर दिखा रहा है। अभी इस लाइन के अंदर प्रेशर कम है, तीस पी एस आई का आसपास है कुछ दिखा रहा है। तो हम अभी इसके अंदर गैस चार्ज करेंगे और हम वाल्व को क्लोज करके पाइप को गैस से हटा के अब जो देख पा रहे होंगे ग्रीन ग्रीन कलर का जो टैंक है उसके अंदर हम लोग का R22 की गैस उस गैस उस ग्रीन कलर के टैंक के अंदर R22 का गैस फिल है। उस गैस को हम इस एसी लाइन के अंदर चार्ज करेंगे। इस पाइप को अभी उस टैंक से एसी की सक्शन लाइन सक्शन लाइन में अभी हम कनेक्ट कर चुके हैं और दोनों साइड दोनों साइड की कनेक्टर को आप अच्छे तरह से टाइटनेस चेक कर कर लीजिए, गैस गैस क्योंकि गैस कहीं से लीकेज ना हो। अभी हम R22 की जो मेन टैंक है उसको हम स्लाइडर से हल्का सा ओपन करेंगे, ज़्यादा मत ओपन कर, करेंगे, बस हल्का सा ही ओपन करेंगे और हमारा गैस कहीं से लीकेज ना हो उसका भी आप ध्यान रखेंगे। अभी हम सक्शन लाइन को वाल्व को ओपन करेंगे और अब अभी हमारा कंप्रेसर अभी चल रहा है क्योंकि हम सक्शन लाइन में गैस चार्ज कर रहे हैं तो हम कंप्रेसर को अभी रनिंग कंडीशन में है। अभी हमारा कंप्रेसर चल रहा है और हम चार्जिंग कर रहे हैं गैस को सक्शन लाइन का साइड में। ये जो पतला वाला पाइप देख रहे हैं ये सक्शन लाइन है और जो मोटा वाला पाइप देख रहे हैं ये डिस्चार्ज लाइन है।
अभी हम वाल्व को हल्का सा ओपन करते हैं एल की यूज़ करके। अभी आप देख पा रहे होंगे, अभी हमारा गैस चार्ज होना चालू हो गया है और पाइप में आइस का आइस बैठना चालू हो गया है और वाइट कलर आप जो देख पा रहे हो अभी गैस चार्ज हो रहा है कंप्रेसर का अंदर में। इसको हम धीरे धीरे से चार्ज करेंगे, थोड़ा सा ओपन करेंगे, कुछ देर के बाद फिर से हम वाल्व को क्लोज कर देंगे। धीरे धीरे से इस प्रोसेस को दो तीन बार ऐसे ही रिपीट करेंगे, क्योंकि गैस उसका अंदर धीरे धीरे से धीरे धीरे से कंप्रेसर का अंदर चार्ज होता है। अभी हम वाल्व को फिर से ओपन किए हैं। अभी हम वाल्व को फिर से क्लोज कर दिए, क्योंकि गैस उसका अंदर रिसाइकिल रिसाइकिल हो, होता रहता है। अभी हम फिर से वाल्व को ओपन कर लिए हैं और पाइप जो सक्शन लाइन है उसमें आइस आइस आ रहा है, आप देख पा रहे होंगे। अभी आप डिस्चार्ज लाइन में हाथ रख के देख सकते हैं कूलिंग किस तरह से अब कितने कूलिंग हो रही है। इस लाइन में हाथ रख के आप फिजिकल चेक कर सकते हैं कूलिंग का कितना कूलिंग अभी दे रहा है। डिस्चार्ज लाइन में हाथ रख के आप महसूस कर सकते हैं। अगर कूलिंग आपको अच्छा लगे लग रहा है तो हम अभी वाल्व को क्लोज करके उसका प्रेशर चेक करेंगे। अभी हम मेन टैंक की जो वाल्व को क्लोज करके कर दिए हैं। अभी हमारा सक्शन लाइन को हम हल्का सा ओपन करेंगे, क्योंकि जो पाइप कनेक्ट हुआ है उसका अंदर कुछ R22 gas अभी भी है। अभी इस तरह से आप करके उस गैस को उस लाइन में आप दे सकते हैं। अभी हम वाल्व को क्लोज करेंगे और हल्का से जो मेन टैंक है उस साइड से खोलेंगे। इस, उस पाइप के अंदर जो भी गैस है वो एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर में चल जाएगा। अभी हम प्रेस, जो अभी हम कूलिंग अभी आप देख पा रहे होगे, हाथ लगा के हम लोग अच्छा से हो रही है। अभी हम प्रेशर गेज को फिर से लगा के, अभी लगा के उस वाल्व को ओपन करके आप देख पा रहे होंगे, पहले कम गैस था, अभी पचास का आसपास पी एस I दिखा रहा है और हमारा कूलिंग भी अच्छा हो रहा है। इस तरह से हम लोग गैस फिलिंग किया जाता है एसी के अंदर में। इस तरह से करके अभी हमारा गैस चार्जिंग एसी के अंदर अच्छा तरह से हो गया है और कूलिंग भी हम लोग का अच्छा दे रहा है। इसी तरह हम लोग गैस एसी के अंदर चार्ज किया जाता है और चार्ज करने के बाद वाल्व को अच्छे तरह से क्लोज करके उसका कैप भी लगा दीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक।